दर्सकों क्या आप भी science fiction movies देखना पसंद करते हैं? क्या आपको भी बिज्ञान से जुड़ी हुई चीज़ों को देखने का वो भी movie में खासा रूची रखते हैं? अगर आप भी ऐसी फिल्मों को देखने का सौक रखते हैं, तो आप फटाफट Hollywood की तरफ रुख कर लेते हैं कि भाई चलो Hollywood में कुछ बेहतरीन से science fiction movies देखते हैं, अगर आप ये सोचते हैं कि Indian cinema में science fiction movies नहीं बनती हैं तो आप बिलकुल भी गलत हैं, ऐसा नहीं है, अब Indian cinema में भी science fiction पर बेहतरीन फिल्में बन रही हैं, जो के आपको आज टाप कमाल की science fiction ऐसी upcoming movies के बारे में बताने वाला हूँ, जो 2023 के last में या फिर 2024 तक आपको देखने को मिल जाएंगी, और जिसे देखने के बाद आप भी कहोगे यार ये क्या science fiction है, जबरजस्ट time travel पे, जबरजस्ट invention पे, animals पे, सारी चीज़ें भी ज्यान से जुड़ी हुई, जिसे देखने के बाद आपको भी खासा मज़ा आने वाला है, तो आएए देख लेते हैं top 5 film में कौन कौन से हैं वो science fiction जो 2023 last या 2024 में आने वाली है, तो बहले बात की जाए नमबर 5 के फिल्म के बारे में दोस्तों, तो वो ओने वाली है क्रीज फोर्ज, या दोस्तों ये भी एक science fiction movies है, जो कि आपको 2024 last तक देखने को मिल सकती है, इसमें लीड एक्टर होंगे रितिक रोसन, ये इंडिया की one of the best, सबसे ज़्यादा सूपर हीरो मुवी है, और इसके सांस साथ इसमें आपको भर-भर के science fiction और technology और विज्यान से जुड़ी हुई चीजें देखने का मौका मिलेगा, ये मुवी 2024 last तक रिलीज होगी, बात की जाए अपने चौते नंबर की फिल्म के बारे में दोश्तों, तो वो होने वाली है, Mark and Tommy, जिया दर तो ये एक science fiction मुवी सोने वाली है, इसमें आपको lead actor में दिखने वाले हैं, बिसाल, और ये मुवी time travel पे dependent है, इसकी story time travel के आसपास घूमती नजर आती है, इसमें आपको ये देखने को मिलेगा, कैसे लोग phone call के तुरू time travel कर रहे हैं, इसकी story काफी ज़्यादा जवरजस्त है, और इसकी release date की बात की जाए दोस्तों, ये कट तक आपको cinema घरों में देखने को मिलेगी, तो वो होगा, 19 सितमबर 2023 तक ये movie release होगी, बात की जाए दोस्तों, अपनी तीसरी नंबर की science fiction movie की तो वो होने वाली है, आयालान, जी आदोस्तों ये movie अगले 7 सालों से बन रही है, ये काफी ज़्यादा बेहतरीन movie होने वाली है, इसकी स्टोरी इतनी बेहतरीन है कि इसमें एक alien प्रितवी पे आ जाता है, और वो एक प्रितवी वासी से दोस्ती कर लेता है, काफी ज़्यादा बेहतरीन film है, इसे अगले 7 साल से बनाया जा रहा है, इस movie को देखने के बाद आपको भी काफी ज़्यादा मज़ा आने वाला है, और ये movie आपको इसी साल के दिवाली तक देखने को मिल जाएगी, अब इसी के साथ दोस्तों बात की जाए, अपने नमबर 2 की movie के बारे में तो वो होने वाली है, दो इमोटल अस्वथामा, जियां दोस्तों ये काफी ज़्यादा बिग बजट की movie होने वाली है, और काफी ही ज़्यादा बेहतरीन फिल्म होने वाली है, इसे सबसे पहले विकी कोसल को लेके बनाया जाने वाला था, लेकिन क्योंकि इस film में इतना ज़्यादा पैसा लगने वाला है, तो इसे अब अप्रोच किया गया है स्टालिस इस्टार अलू अर्जुन को, और अलू अर्जुन भी इसके कहानी में इंट्रेस्ट दिखा रहे हैं, अगर अलू अर्जुन इस movie को final करते हैं, तो इमोटल अस्वथामा एक science fiction काफी ज़्यादा बहतरीन फिल्म होने वाली है, और ये आपको 2023 last या 2024 के first महीनों में देखने को मिल सकती है, अब बात की जाए number 1 फिल्म के बारे में दोस्तों, तो वो काफी ज़्यादा बहतरीन है, और ये होने वाली है प्रोजेक्ट के जिसका अभिहाली में नाम आया है दोस्तों, कल की 2898 एडी, ये फिल्म दोस्तों काफी ज़्यादा बहतरीन है, और एक जबड़्यस science fiction movie होने वाली है, इस फिल्म में लीड एक्टर प्रभास और विलन कमल हसन, उनके साथ साथ अमिताब बच्चन सहाव और दीपिका पादकोर और दीसा पाटने भी इस फिल्म का हिस्सा होने वाली है, इस फिल्म के भी स्टोरी लाइन काफी कमाल की है, इसको future पे बेस बनाया गया है, और ये फिल्म आपको भी देखने में काफी ज़्यादा मजा आएगा और ये फिल्म 2024 12 जन्वरी को रिलीज होगी ये रही टाप 5 कमाल की साइंस फिक्षन अपकमिंग मुवीज जो आपको 2023 लास्ट में या 2024 तक देखने को मिल जाएगी बहुती जल्द दोस्तों आप इसका नेक्ट पार्ट लाएंगे टाप कमाल की साइंस फिक्षन मुवीज जिसे देखकर आपको भी काफी ज़्यादा मजा आने वाला है बहुती जल्द मिलेंगे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों